एक पत्नी को जो सुख देना चाहिए पति को, वो इनसे नहीं मिल पाता है।
अच्छा, ये पहली पत्नी है और ये दूसरी पत्नी है। पहली पत्नी होने के बावजूद दूसरी पत्नी घर आती है और दोनों लोग एक साथ एक घर में रहते हैं। आपके पति दूसरी शादी कर लिए, आपको कोई दिक्कत आपत्ति तो नहीं है?
कुछ दिक्कत नहीं।
कोई दिक्कत नहीं है, खुशी खुशी से आप शादी करा ली।
नहीं। हाँ।
हम्म।
इनसे भी प्यार करते हैं हम।
अच्छा, आप इनसे भी प्यार करते हैं और इनसे?
हाँ। उनसे भी करते क्योंकि
हाँ, आप दोनों लोग एक साथ रह लेंगी, लड़ाई झगड़ा तो नहीं करेंगी?
कोई दिक्कत नहीं। हाँ एक साथ रहे।
कल को जो है कहेंगी कि जो है नहीं हम इनके साथ नहीं रहेंगे? हाँ?
नहीं ऐसा कुछ भी नहीं होगा।
अच्छा।
इनकी पहली पत्नी की तरफ से कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
पहली पत्नी ने खुद शादी कराया है मंदिर में ले जाके।
हम्म।
इन्होंने कहा कि मैं अनफिट हूँ, मैं आपको वो सुख नहीं दे पाती हूँ, हमारे मतलब भाई हैं वो आपके साथ धोखा किए हैं, पर इसमें हमारी क्या गलती है।
अच्छा, मतलब साथ रहेंगी दोनों लोग, मतलब लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगी?
नहीं करेंगे।
नहीं करेंगी।
नहीं।
हमें घर आने की इजाज़त दे, हमारे ऊपर कोई कार्रवाई ना की जाए। हम गलती किए हैं, जो सज़ा जी।
हम्म। आप मानते हैं कि आप गलती किए हैं, मतलब दो शादी करके आप गलती किए हैं?
गलती किए हैं, लेकिन हमारे पास मजबूरी था, इसीलिए हमने शादी की है।
क्या मजबूरी थी कि आपकी पहली पत्नी थी और पहली पत्नी के बाद आप दूसरी पत्नी से शादी कर लेते हैं, जबकि इसकी मान्यता ना तो हमारा जो है, ना तो हमारा कानून देता है, ना तो हमारा धर्म देता है, ना तो हमारा जो है समाज इसकी इजाज़त देता है। कोई भी इसकी इजाज़त एक पत्नी के होते हुए दूसरी पत्नी को घर लाना या दूसरी पत्नी से शादी करना, इसका इजाज़त ना तो कानून देता है ना तो हमारा समाज देता है। फिर भी आप शादी कर लिए।
हम जानते हैं समाज नहीं चाहते ये सब, लेकिन अगर लड़का को मजबूरी हो तो लड़की शादी कर, लड़का शादी कर सकता है।
हम्म। क्या मजबूरी आ गई थी कि आपको जो है शादी करना पड़ा?
दूसरी पत्नी से इसलिए शादी की ताकि इसको देखभाल हो और हमारे भी घर चले, हमारे घर में गार्जियन नहीं है।
हम्म। गार्जियन नहीं है।
नहीं, हमारे माँ बाप बूढ़े हो गए, तो अगर हमारे माँ बाप कल होके चले गए तो हमारे घर के कौन है?
इतनी तो सु, इतनी सुंदर इतनी सुंदर आपकी पहली पत्नी है, तो क्या ज़रूरत हो गया आपको दूसरी पत्नी से शादी करने का? और तमाम जो लोग जो है कह रहे हैं कि जग हसाई हो रहा है, तमाम इस तरीके का हो रहा है, तो क्या ज़रूरत पड़ गई दूसरी शादी की?
नहीं, मजबूरी था इसीलिए हम लोग शादी किए हैं ताकि इनको भी देखभाल हो।
हम्म।
हम परदेश कमाने वाले गरीब लोग हैं, इसीलिए, क्योंकि इसको कुछ कोई चीज़ का लूट नहीं है।
हम्म। लूर नहीं है मतलब?
लूट नहीं, जैसे कि खाना पीना बनाना हो गया, कपड़ा लत्ता पहनना हो गया, घर का काम हो गया।
हम्म। हम्म। कपड़ा लत्ता भी पहनने नहीं आता इनको, खाना बनाने भी नहीं आता, कुछ भी करने नहीं आता, तो चार साल से आप कैसे रह रहे थे फिर?
नहीं। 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 गांव समाज बोला कि रुकिए रुकिए, देखते हैं क्या होता है। देखते देखते चार साल हो गया, लेकिन ये कभी सुधरा ही नहीं।
अच्छा, कभी नहीं सुधरी।
नहीं, तब भी हम रखने के लिए इनको तैयार है, इनसे भी प्यार करते हैं हम।
हम्म। अच्छा, आप इनसे भी प्यार करते हैं और इनसे?
हाँ। उनसे भी करते, क्योंकि इसको देखने के लिए हम उनसे शादी किए हैं।
अच्छा, इनसे देखने के लिए आप इनसे शादी कर लिए, मतलब समझ में कुछ नहीं आ रहा बात।
हाँ। इसको देखने के लिए हम उनसे शादी किए ताकि हम बाहर में रहते हैं तो इनको देखभाल करे और अच्छी से रहे और हमें भी ध्यान दे।
हम्म। हम्म। तो यानी पहली पत्नी के खुशी के लिए दूसरी पत्नी पत्नी को घर ले आते हैं। आप पहली पत्नी है, क्या नाम हुआ आपका?
रिंकी कुमारी।
हाँ?
रिंकी कुमारी।
रिंकी कुमारी नाम है। कि अभी आपके पति दूसरा शादी कर लिए, कोई दिक्कत आपत्ति तो नहीं है आपको?
चार साल हो गए।
हाँ?
चार साल हो गए।
चार साल हो गए आपकी शादी का।
हम्म।
मारते वारते तो नहीं ना घर में?
हम्म।
मारते वारते तो नहीं ना है घर में आपको?
हम्म।
हाँ?
ना।
नहीं मारते। ये कौन है पता है?
हम्म।
कौन है?
दाय दाय।
हैं? क्या बता रही हैं?
बोला दाई है छोटी बहन।
अच्छा अच्छा, छोटी बहन है आप। आप दोनों लोग साथ ही एक ही घर में रहती हैं, कोई दिक्कत नहीं होता आप लोगों को?
हम्म। ना।
कोई दिक्कत नहीं होता है। आपका क्या नाम है?
रोशनी कुमारी।
रोशनी कुमारी। अभी शादी कब हुई आपकी?
तीस तारीख को।
तीस तारीख को। आप लोग कोर्ट मैरिज किए हैं क्या?
हाँ, कोर्ट मैरिज किया, गौरी शंकर मंदिर में शादी की है।
अच्छा अच्छा अच्छा, वकील साहब भी हमारे साथ हैं, उनसे जानने समझने का प्रयास करेंगे। थोड़ा आगे आ जाइए वकील साहब। वकील साहब, इस इस मामले को देखें, यदि ध्यान से देखें तो अक्सर एक कहावत पहले था कि मियाँ बीबी राजी तो क्या करेगा काजी, एक पुरुष और एक महिला के प्यार को संबोधित कर रहा था। लेकिन इस इस वीडियो को देखने के बाद ये कथन जो है एक पुरुष दो महिला के प्यार को भी संबोधित कर रहा है और इस प्यार को जो है ना तो कानून मान्यता देगा, ना तो इसको गाँव समाज लोग मान्यता देंगे, कोई भी कोई भी व्यक्ति इसको मान्यता नहीं देगा, क्योंकि अभी ये शादी करके लाए हैं, क्योंकि यदि तलाक करके ले आते तो मान्यता मिल जाता, कोर्ट भी कहता, कानून भी कहता। तो क्या कुछ कहेंगे आप इस पे, कैसे देखते हैं आप इसे?
देखिए, इन्होंने गलत किया है, ऐसे माना जाए तो गलत किया है।
जी, गलत कर दिए हैं।
हाँ, गलत किए हैं। इससे होता है कि समाज में दुष्परिणाम पड़ेगा, इससे औरों पे गलत प्रभाव पड़ेगा और भी लड़का सोचेगा कि हम ये किया है तो हम भी कर लें।
हम्म, सही बात है।
ये सामाजिक कुरीतियों को बढ़ाएगा।
अधिवक्ता साहब कह रहे हैं कि इसका जो है समाज पर गलत गलत प्रभाव जाएगा, गलत इफेक्ट जाएगा और समाज में कहीं ना कहीं एक कुरीतियां व्याप्त होंगी। इस तरीके से एक पत्नी के होने के बावजूद यदि दूसरी पत्नी को घर लाते हैं, दूसरी पत्नी से शादी कर लेते हैं, तो वकील साहब इसको कैसे मान्यता दिया जाए? गांव के लोग तो विरोध कर रहे हैं, गांव के लोग कह रहे हैं कि घर में घुसोगे तो मार देंगे, काट देंगे, फाड़ देंगे, चीर देंगे, जबकि पत्नी तो इनका जो है, ये दोनों लोग तो पत्नी तो इनकी सहमति जता रही है।
देखो, पत्नी सहमति जता रही है तो ये भी गलत है। ये क्या तरीका हुआ?
हम्म।
ये गलत जाएगा, प्रभाव गलत पड़ता है। समाज के जो लोग हैं दबाव बना रहे हैं, कोई गलत नहीं बना रहे हैं।
हम्म हम्म
समाज होता है बांध के रखने के लिए।
अच्छा।
इस गांव समाज इसलिए बनाया जाता है कि समूह को बांध के रखा जाए, और समाज में सब गलत करने लगेगा तब तो एक गलत करेगा सब गलत करेगा, और एक अगर जो गलत कर रहा है तो उसको अगर जो शासन किया जाता है उसे कोई दूसरा गलत नहीं करता है।
हम्म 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 लेकिन सहमत लेकिन सहमति से यदि यदि ये दोनों सहमति से यदि किए हुए हैं और ये कह रहे हैं कि हमारी पत्नी जो है मेडिकल रूप से अनफिट थी, हम उसके साथ खुश नहीं रह रहे थे, लेकिन बावजूद अब दूसरी शादी की है तो उसको रखेंगे, ये तो ये भी कह रहे हैं।
समाज
तो कहीं ना कहीं यदि सहमति को सहमति के पक्ष को देखा जाए तो गलत क्या है?
हाँ।
गलत तो नहीं कुछ दिख रहा है।
हाँ, गलत तो कुछ नहीं दिख रहा है क्योंकि मजबूर है, लड़का भी मजबूर है, दोनों लड़की भी मजबूर है, और समाज भी अपने जगह जायज़ है।
जी।
कानून इस बात को मान्यता नहीं देता है, लेकिन कहीं कहीं कानून है। अब हम लोग वकील हैं, हम लोग को तो दोनों को पक्ष देखना पड़ता है।
अच्छा अच्छा, आप कह रहे हैं कि ये लोग मजबूर थे, तो क्या मजबूरी आपकी नज़र में दिख रही कि ये लोग मजबूर थे?
मजबूर है जो दिख रहे हैं, जो मतलब ये बोले जो पति पत्नी से हम संतुष्ट नहीं हैं।
हम्म, पत्नी से संतुष्ट नहीं थे।
घर चलाने के लिए एक जीवन साथी की ज़रूरत होती है।
जी।
जो जीवन साथी सक्सेस नहीं कर पाए ये।
हम्म।
पर इन्होंने कहा जो शादी किए हैं, पहली पत्नी है, इसको छोड़ देंगे तो दिक्कत हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो बोले सही बात है, तो आप शपथ पत्र बना के एक दे दीजिए, आज बोल रहे हैं कल मुकर जाइएगा, आप एक शपथ पत्र दीजिए, कोर्ट में बॉन्ड बनाइए।
सही बात है।
इन्होंने बॉन्ड बना के दे दिया है।
हम्म।
अब ये होता है यहाँ का तो कानूनी प्रक्रिया हमने कर दिया है, अब होता है सामाजिक प्रक्रिया।
हम्म।
अब समाज से लोगों से अपील है, गलत किया है, जो बन सके वो समाज इनके साथ थोड़ा रियायती करे।
हम्म। क्या कहना चाहेंगे गांव समाज के लोग तो अब जो है इसका बहिष्कार कर रहे हैं, तो क्या कहना चाहेंगे गांव समाज के लोगों को?
गांव समाज के लोग को हम यही कहेंगे, हमें घर आने की इजाज़त दे, हमारे ऊपर कोई कार्रवाई ना की जाए।
हम्म।
हम गलती किए हैं, जो सज़ा जी।
हम्म। आप मानते हैं कि आप गलती किए हैं, मतलब दो शादी करके आप गलती किए हैं?
गलती किए हैं, लेकिन हमारे पास मजबूरी था, इसीलिए हमने शादी की है।
हाँ, मतलब मजबूरी थी इसलिए शादी कर लिए।
घर चलाने की। हम्म।
मतलब ये कह रहे हैं कि हमारी गलती है और हमारी मजबूरी के कारण जो है हम शादी किए हैं, क्योंकि हमारी जो पहली पत्नी थी उससे हम खुश नहीं थे, जिससे हमारा जीवन जो है प्रभावित हो रहा था। तो कहीं ना कहीं गांव समाज के लोगों को भी चाहिए कि इस शादी को जो है किसी तरीके से, अब जब शादी हो ही गया है तो अब इनको मारने से, इनको काटने से, इनको रोकने से, इनको डराने से, धमकाने से और तमाम किसी चीज़ से समस्या का निदान नहीं होगा। इससे एक और क्राइम उत्पन्न होगा। इससे गांव समाज में एक, एक तो गलती तो ये किए ही है, इनके गलती को मैं पर्दा डालने का कतई प्रयास नहीं कर रहा हूं, लेकिन चूंकि ये मान्यता है कि यदि इनके खुशी से, इनकी सहमति से हुआ है और इन्होंने बाकायदे कोर्ट में एक लेटर भी दिया हुआ है। आप दोनों लोग, आप, आप भी कोर्ट में कुछ लेटर दिए हैं, मतलब कल को यदि आपको ये मारने लगे, भगाने लगे तो क्या होगा?
नहीं दिए हैं लेकर पर ऐसा करेगी नहीं।
ऐसा नहीं करेगी, भरोसा है आपको?
हाँ भरोसा है।
आपको भरोसा है कि कुछ नहीं करेंगी ये?
हाँ भरोसा है कुछ नहीं होगा।
यानी कि एक महिला को जो पालन पोषण की जिम्मेदारी आपके कंधों पर थी, लेकिन अब आज से दो महिला की पालन पोषण की जिम्मेदारी आपके कंधे पर है। माता को भी आपको देखना है, तो कितना कमाते हैं, कैसे आर्थिक स्थिति मैनेज होगी आपकी?
जितना कमाएंगे हम उतना ही में सबको पूर्ति कर लेंगे।
पूर्ति कर लेंगे, सबको खुशी से रख लेंगे, दोनों पत्नियों को खुशी से रख लेंगे।
जी। जी रख लेंगे। हाँ, दोनों पत्नियों को खुश रख लेंगे।
यदि नहीं, मतलब आप कमा के नहीं इनको खिला पाए, नहीं कुछ कर पाए तो कैसे चलेगा काम?
कर लेंगे।
कर लेंगे, कैसे करेंगे?
हम्म। कमा करके।
अभी कितना कमाते हैं?
अभी बीस हज़ार का महीना कमाते।
बीस हजार महीना कमाते हैं, तो उसी में जो है दोनों पत्नियों को जो है खुशी से दस दस हजार रुपए दे के जो दोनों को साथ रहेंगे खुशी से।
हाँ।
चलिए, तो इस तरीके से है। अब इनका कहना है कि चाहते हैं कि गांव समाज वाले आपको माफ़ कर दें, क्षमा कर दें।
हाँ।
तो चलिए, कहते हैं क्षमा बड़न को चाहिए और जो है गांव के लोग बड़ा दिल दिखाएं और एक बड़े दिल का परिचय दें ताकि इस तरीके से भविष्य में क्राइम ना हो। यदि इनको मारने पीटने से कुछ होने वाला नहीं है, इनको मार के भी आप क्या कर लेंगे बताइए। यदि मारेंगे तो दो जिंदगियां तबाह होंगी, यदि मारेंगे तो दो जिंदगी तबाह होगी सर। पहला तो इस, इस महिला का जीवन तबाह होगा, इसके सर से जो है साया उठ जाएगा और इस महिला का भी जीवन तबाह हो जाएगा। ये महिला पूरी तरीके से दिमाग से उतना फिट नहीं है, जिसके कारण जो है ये दोनों लोग जो है जिस, जिसके कारण इनकी मजबूरी बनी और मजबूरी बनी तो जो है खेत में ये लोग शादी किए, बाद में कोर्ट से ये लोग कागज़ बनवा के कोर्ट से ये लोग शादी किए हैं। अब ये घर जाना चाहते हैं, अपने गांव लौटना चाहते हैं, अपने उस जगह पर लौटना चाहते हैं, लेकिन उस, उसकी इजाज़त गांव वाले नहीं दे रहे हैं। गांव वाले खफा हैं गांव वाले क्या कुछ कह रहे हैं आपको, धमकी उमकी दे रहे हैं क्या?
हाँ, धमकी धमकी दे दंड किया जाए, जुर्माना किया जाए। काहे हाँ।
दंड किया जाए मतलब क्या, मतलब कैसे कैसे दंड किया जाए? अर्थ दंड।
शाद शादी क्यों किया, किसके पूछ के किया, जब एक घरवाली था ही तो।
हम्म। नहीं, शादी तो की है, जब चूंकि आप मे- मेडिकल रूप से ये भी अनफिट हैं, आप कागज भी लगाए हैं कोर्ट में और कोर्ट में आप ये बयान भी दे रहे हैं और ये भी बयान दे रही हैं कि नहीं हम साथ रहेंगे, तो गांव वालों को तो इसमें नहीं भी आप, आपत्ति करना चाहिए बहुत।
गाँव वाले को कहते हैं जैसे कि हमारे एक चाचा है ना, उसका लड़का और गाँव के ही लड़की दोनों भाग गए थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक साल हो गया, अभी तक वो मामला सुलझाया नहीं है।
अच्छा।
तो वो हमारे चाचा हुआ तो हम भतीजा सोच रहा है कि उसी के चक्कर में हम इनको भी हम पूरा निपट लें।
हम्म। समाज के लोग इस तरीके से बोल रहे हैं तो गांव समाज के लोग को, लोगों से आप क्या कहना चाहेंगी? चूंकि चलिए ठीक है, इनके पास तो उतना नहीं है सक्षम, लेकिन आप तो जो है होशो हवास में हैं, आपकी आपका बुद्धि दिमाग काम कर रहा है, तो क्या करना चाहेंगे? इनको मार पीट दिया जाएगा तो आपके लिए भी दिक्कत हो जाएगा, क्या कुछ कहना चाहेंगी गाँव?
इसीलिए कहते हैं उन लोगों को हमको अनुमति से कि उन लोगों को कहिए हम लोग को सुरक्षा दे, हम लोग गाँव में सुरक्षित रह सके।
अनुमति अनुमति मिले और इन्हें भी जीवन जीने का अधिकार है, जितना एक आम नागरिक को है, जितना संविधान एक आम नागरिक को जीने का, जीवन जीने का अधिकार देता है, वो जीवन जीने का अधिकार इनको भी है, वो जीवन जीने का अधिकार इनको भी है, वो जीवन जीने का अधिकार इनको भी है और आपको भी है और हमको भी है, सभी को जीवन जीने का अधिकार है। हमारा संविधान, हमारा कानून इसकी इजाज़त देता है। बहरहाल इस, इस, इस शादी का इजाज़त कानून तमाम विभिन्न परिस्थितियों में तो देता है। तो गाँव वालों से विनती है कि जो है इन्हें गाँव वापस घुसने दिया जाए, इनके साथ इस प्रकार से ना किया जाए।